मेरी स्पिरिचुअल जर्नी के दौरान करीब चार साल पहले मुझे एक एहसास हुआ और वो एहसास ये हुआ कि मेरा heartchakra अंडर एक्टिव है या शायद कहना चाहिए ब्लॉक्ड है। इसी बारे में मैंने आपसे बात की थी मेरी लास्ट VIDEO में, जहां मैंने आपसे कलर ऑफ क्लोथ्स की बात शेयर की थी कि हम किस तरह से क्लोथ्स के कलर चूज़ करते हैं और हर कलर का एक महत्व है और वो महत्व आपकी लाइफ में, आपकी पर्सनालिटी में, आपके, आ, आपके हर एरिया ऑफ योर लाइफ में कैसे इम्पैक्ट करता है और क्यों हमें बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर के क्लोथ्स को अपनी लाइफ का पार्ट ज़रूर बनाना चाहिए। तो ऐसे में मैंने आपसे ये भी बताया था कि ग्रीन कलर की जब बात हुई तो मैंने बताया कि कैसे मेरे वार्डरोब में ग्रीन कलर था ही नहीं, कभी भी नहीं। और इस चीज़ का और क्लैरिटी से एहसास हुआ बहुत साल बाद, यानी चार साल पहले, जब मेरे हाथ में एक किताब लगी और इस किताब का नाम है
I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik.
Chakra Bible, the Chakra Bible, और ये है पैट्रिसिया मर्सियर की। वेल, आपको मिरर इमेज दिख रही होगी क्योंकि मैं फ्रंट कैमरा से रिकॉर्ड कर रही हूँ। तो इस किताब ने कुछ मेरी कहते हैं ना चक्षु खोले, दिमाग की खिड़कियाँ खोली, बिकॉज मुझे समझ में आया कि मैडम आप तो समझती हो, आप बच्चों के साथ जुड़ी हुई हो, आप स्कूल जाती हो, आप बच्चों से घिरी रहती हो, आप, अ, हमेशा उस, उस एनर्जी में, बच्चों वाली एनर्जी में हो, तो आपका heartchakra तो कभी ब्लॉक हो ही नहीं सकता। और ये मेरी बहुत बड़ी गलतफहमी थी, क्योंकि जब समझ में आया heartchakra का बच्चों से कोई लेना देना है ही नहीं, और आप समझते हो आपका भी बच्चा, मतलब आप you, your heart is also just like a child, because आप भी बच्चों जैसे हो, ऐसा नहीं है। और स-, तब समझ में आया कहाँ कहाँ एरियाज थे, बहुत सारी प्रॉब्लम्स, एक ही नहीं बहुत सारी। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ सेल्फ डाउट। सेल्फ डाउट खुद को लेकर इतनी सारी इनसिक्योरिटीज़, इतनी सारे सेल्फ डाउट्स, ये सोचते हुए कि एम आई गुड इनफ, कहीं ये कम तो नहीं, वो कमी तो नहीं। Second important thing jealousy. Jealousy इसलिए कि कोई और तो कैसे आगे निकल जाए। आपके अंदर पोटेंशियल है, आपके अंदर हुनर है और आप आगे बढ़ना चाह रहे हो, और उसके बाद सोचते हो कि दूसरे को मौका कैसे मिल गया, या वो आगे कैसे निकल गया, या वो आगे कैसे निकल गई, और आप अपना बेस्ट देना चाहते हो। और ये हमेशा से मेरी सिंस चाइल्डहुड अंदर यही रहा था कि मुझे बेस्ट रहना है, मुझे बेस्ट बनना है और मैं सबसे आगे रहूं। विद द रिजल्ट वो self doubt, with the result jealousy, with the result acceptance ना होने की भावना, और विद द रिजल्ट आप किसी एक या दो पर्सन पे इतना ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाते हो चीज़ों को लेकर कि आपको लगता है कि शायद ये पर्सन ही है जो मुझे अच्छे से समझ पा रहा है या पा रही है। और एंड ऑफ द डे जब आप बहुत अच्छे से कहते हैं ना, दिल से, शिद्दत से सारी उस उस रिलेशनशिप में अपना सब कुछ देते हो और बदले में आपको वापस से वो प्रिक्स मिलते हैं, वापस से वो समझने को मिलता है कि फिर से आपका किसी ने एडवांटेज उठाया और किसी ने फिर से आपके साथ वो एडवांटेज उठाते हुए आपको इमोशनली या फिर आपको मेंटली तंग किया। विद द रिजल्ट आप फिर से उसी सेल्फ डाउट के मोड में और एक साइक्लिक फॉर्म की तरह आप बार बार उसी लूप के अंदर घूमते चले जाते हो। तो इनमें से काफ़ी सारी चीज़ें जो थी मेरे साथ हो रही थी और मैं उनसे बहुत अच्छे से रेजोनेट कर रही थी। समझ में आया कि madam time to wake up, time to make a change, और वहाँ से मेरी फर्स्ट एफर्ट स्टार्ट हुए ग्रेजुअली करते करते कि मुझे करना क्या है, कैसे मुझे अपने heartchakra के ऊपर काम करना है, क्या-क्या चीज़ें की मैंने अपने heartchakra पे काम करने के लिए। तो सबसे पहले तो मैंने अपनी डाइट में कुछ ग्रीन ऐड किया। मेरा फूड जनरली अच्छा है, मैं हेल्दी खाना खाती हूँ, ढंग का खाना खाती हूँ, लेकिन बहुत बार आप ग्रीन से भागते हो। जैसे मुझे लगता था बीन्स बहुत ज़्यादा पसंद नहीं थी, हरे साग सब्जियाँ सिर्फ विंटर्स में साग बहुत पसंद था, उसके अलावा हरा आता ही नहीं था। बहुत बार मूंग की धुली दाल खा ली, छिलके वाली नहीं ली, या मिक्स दाल के अंदर मूंग की नहीं डाली, बाकी सब डाल ली। सो विद द रिजल्ट सबसे पहले तो मेरी फूड और डाइटरी हैबिट्स में मैंने चेंज लाया, जहाँ पे मैंने ग्रीन को थोड़ा सा एटलीस्ट कोशिश की कि वीक में दो बार ज़रूर मैं अपने खाने में ऐड करूँ। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, मैंने भर भर के lettinggo rituals किए और ये सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट था। बहुत बार हम बहुत सारी सदियों से कहते हैं ना बोझा लाते रहते हैं और ये सोचते हैं कि इट्स ओके, निकल गया, हो गया, और हमने शायद माफ़ कर दिया लेकिन हमने माफ़ नहीं किया होता। वो कहते हैं ना, आपको ऐसे लगता है वो बैगेज जो है रुई की तरह तो है, कहाँ परेशान कर रहा है, हम तो आज में जी रहे हैं, हम बार बार तो पास में नहीं जाते, या इवन चले भी जाएं तो भी एटलीस्ट उस सेंस में से निकलते हैं। तो वो रुई जब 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 हम पास्ट में जाते हैं या फ्यूचर में जाते हैं, वो रुई समझ लो गीली होती चली जाती है और गीली होने के नाते वो भारी होती चली जाती है और वो भार हम अपने ऊपर बोझा लिए चले जाते हैं। तो मैंने शिद्दत से हर फुल मून पे एक lettinggo ritual ज़रूर किया। कोई एक सिचुएशन को लेके, किसी एक पार्ट को लेकर, किसी एक पर्सन को लेकर, किसी एक आ, कोई ऐसा पुरानी चीज़ जो मुझे अभी तक मतलब तंग किए हुए थी, उन चीज़ों को लेकर मैंने कंसिस्टेंटली हर महीने, हर अट्ठाईस दिन में, हर फुल मून पे कुछ ना कुछ lettinggo ज़रूर किया। कुछ ऐसे थे जिनको lettinggo मुझे बार बार करना पड़ा, यानी कुछ ऐसे सिचुएशंस थी या कुछ इस तरह की बातें हुई थी जिनको मुझे दो से तीन बार करना पड़ा ताकि उसको मैं अच्छे से दिल से हल्का हो पाऊँ। और believe me, letting go worked wonders for me, not just work wonders for me. मुझे ऐसा लगा कि why was I doing all this and why was I carrying all the, इतना सारा बोझा लेकर मैं इतने सालों से चल भी क्यों रही थी।
थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, मैंने crystals को यूज़ करना शुरू किया। crystals की जो एनर्जी है वो आपको बहुत हद तक चेंज करती है। मैंने मल्टी टर्मोलिन जिसके अंदर ग्रीन भी कलर है उसको अपनी लाइफ में उतारा। इसके बाद मैंने ग्रीन गार्नेट को अपनी लाइफ में उतारा। Green garnet and pink tourmaline, इन दो को यूज़ किया ताकि मेरा सेल्फ लव जो कि डिपेंडेंट था दूसरों पर, वो मैं अपने आप से खुद के लिए कर पाऊँ। इसके अलावा मैंने बहुत से और crystals यूज़ किए, जहाँ पेरीडॉट को मैंने बहुत यूज़ किया। आपने अक्सर देखा भी होगा ग्रीन कलर की मैं पेरीडॉट की माला पहनती हूँ। अब तो बहुत ज़्यादा नहीं पहनती क्योंकि अब मुझे लगता है कि बहुत चेंज आ चुका है, फिर भी मैं एटलीस्ट एक दस दिन में एक बार ज़रूर उसको पहन लेती हूँ, पेरीडॉट की रिंग या पेरीडॉट का ब्रेसलेट। ग्रीन एवेंचुरिन को भी मैंने अपनी लाइफ में ऐड किया, ग्रीन जेड को भी मैंने अपनी लाइफ में ऐड किया और मैंने बार बार इनसे एनर्जाइज्ड होते हुए, एनर्जीज लेते हुए अपनी लाइफ में चेंज लेकर आई। बहुत बार ग्रीन एवेंचुरिन के कॉइन के साथ या ग्रीन एवेंचुरिन के गणेशा के साथ मैंने हाथ में रख कर मेडिटेट किया। इसके बाद नेक्स्ट एस्पेक्ट पे आती हूँ तो मेरी कबर्ड, मेरी अलमारी में, मेरे वार्डरोब के अंदर ग्रीन कलर सबसे कम था। जैसे मैंने कहा ना, था ही नहीं, इनफैक्ट दो या तीन साड़ी होंगी मुश्किल से। तो इंटेंशनली जाकर, कहते हैं ना, जैसे जैसे आपका heartchakra खुलने लगता है तो अपने आप से आपका ग्रीन की तरफ अटैचमेंट और आपका ध्यान जाने लगता है। तो मेरे आसपास बहुत से पौधे हुए, बहुत सारे प्लांट्स लगाए, मुझे प्लांट्स का बहुत शौक होता चला गया। इसके साथ साथ मैंने ग्रीन कलर के कुछ कपड़े लिए और फिर शायद ऑटोमेटिकली आप देखेंगे बहुत बार मेरे अवार्ड फंक्शंस में और बहुत बार अक्सर मैंने ग्रीन पहना है क्योंकि मेरा मन उस पर आता था और मैं पहनती थी और चल जाती थी। कहाँ तो मैं ग्रीन से बिल्कुल दूर भागा करती थी। इसके अलावा नेक्स्ट चीज़ जिसने मुझे हेल्प की मेरा heartchakra खोलने के लिए, और वो था बीज मंत्र फॉर heartchakra, और वो है यम। इसका बीज मंत्र की ध्वनि मैंने बार बार सुनी, आंख बंद करके सुनी, फील किया, हाथ में ग्रीन एवेंचुरिन के लॉर्ड गणेशा को लेकर और ये ध्वनि चलाकर एटलीस्ट मैं उस एनर्जी में जाती और मुझे उसके बाद बहुत हल्का फील होता, मुझे बहुत अच्छा लगता। मैंने कुछ पॉजिटिव एफर्मेशंस लिखी सेल्फ लव को लेकर, और वो एफर्मेशंस को ना केवल लिखा, मैंने रेगुलरली उनको बोलना शुरू किया। मैंने अपने मिरर पे, अपने घर में जो मेरा मिरर है उसके ऊपर मैंने सेल्फ लव की कुछ एफर्मेशंस लिखी, उनको बोलना शुरू किया। मैंने अपने आप से हाई फाइव करना शुरू किया मिरर में देखकर। मैंने बहुत सारे अपने आप के लिए to boost up myself, to boost up my morale, and also to tell myself that I am I'm actually a wonderful person inside out. इस तरह की सिचुएशंस, इस तरह की बातें, बहुत सारे लेटर्स लिखे, बहुत सारी जर्नलिंग करी, बहुत सारी एफर्मेशंस की, उनसे मेरी लाइफ के अंदर चेंज आया in terms of opening my heart chakra. तो जो सेल्फ डाउट था, उस सेल्फ डाउट को निकालते हुए सेल्फ लव से रिप्लेस किया। जो मेरे लिमिटिंग बिलीव्स थे सेल्फ डाउट को लेकर, वो मैंने लिखे और उनको रिप्लेस किया सेल्फ लव से, और इनको मैंने रेगुलरली किया। और इसका पार्ट मैंने अपनी मैनिफेस्टेशन की जो मैंने छोटा सा ये ग्यारह दिन का वर्कशॉप बनाया है, उसके अंदर भी मैंने इसमें से बहुत सारे एस्पेक्ट्स लेके डाले हैं जिनसे समझ में आया। वो कहते हैं ना, जब आपका heartchakra खुलता है तो आप रेडी होते हो मैनिफेस्टेशन के लिए। उससे पहले आप मैनिफेस्टेशन तक तो पहुंचते हो, लेकिन कहीं ना कहीं एक स्टम्बलिंग ब्लॉक आता है जिसको आप हिट करते हो। विद द रिजल्ट आपको समझ में नहीं आता कि ऐसा क्या हुआ, आप चाह रहे हो सब कुछ हो रहा है और लास्ट में अटक जाता है या नहीं होता। तो आपको सबसे पहले यही देखना है, अगर आपकी लाइफ में भी ऐसा कुछ हो रहा है तो आपको ये सबसे इम्पॉर्टेंटली ये देखना है कि आपका heartchakra तो कहीं ब्लॉक नहीं है, कहीं अंडर एक्टिव तो नहीं है। आप खुद के लिए तो सब कुछ कर रहे हो, लेकिन एक डाउट के साथ कर रहे हो। खुद पे भी डाउट है, सिचुएशंस पे भी डाउट है, कंडीशंस पे भी डाउट है, और आप उसी सेम एनर्जी और उसी फ्रीक्वेंसी में हो तो आप चीज़ों को मैनिफेस्ट नहीं कर पाओगे। मेरी जर्नी heartchakra को ओपन करने के बाद से टोटली ट्रांसफॉर्मेटिव रही है। ये जो लास्ट के तीन साल गए हैं उसमें मैंने अपनी लाइफ के हर पहलू में अपने आप को एक बदला हुआ इंसान पाया है। मैंने बहुत सारी चीज़ों को जिनको मैं हमेशा पुश करती रहती थी, या मैं टालती रहती थी, या मैं कहते हैं ना जैसे भी brush them under the carpet, मतलब देखकर अनदेखा करना, जाने अनजाना, जानते हुए आप उसको अनजान बन रहे हो, उन उन परिस्थितियों को लेकर आप उनको देखते हुए भी देखना नहीं चाहते हो। तो ऐसी वाली परिस्थितियों में से निकलते निकलते मेरे अंदर चेंजेस आने लगे और वो चेंजेस टोटली ट्रांसफॉर्मेटिव रहे। चक्रास को लेकर मैंने एक सीरीज़ भी बनाई थी और ये जब मैंने चैनल शुरू किया था तब बनाई थी। हर एक चक्रा से रिलेटेड है, बट वो इंग्लिश में है क्योंकि मेजरली मैं उस टाइम मेरे चैनल पे सभी वीडियोस इंग्लिश में होती थी। एक साल पहले से मैंने अपनी वीडियोस को हिंदी में बोल डालना शुरू किया, लिखना शुरू किया। तो अगर आप चाहोगे कि मैम वो स, वो कंप्लीट सीरीज़ मैं हिंदी में दोबारा से बनाऊं तो आप बोलेंगे तो मैं ज़रूर बनाऊंगी, ताकि जिस तरह से मेरी लाइफ में चेंज आया है मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप अपनी लाइफ में भी उस तरह से चेंज होता हुआ देखें। और ना केवल आपकी लाइफ चेंज होगी, आपके साथ में उन सब लोगों की भी चेंज होगी जो आपके साथ जुड़े हुए हैं। वो कहते हैं ना, खरबूजा खरबूजे को देखकर रंग बदलता है। तो हम बहुत सारी चीज़ों को चेंज होता हुआ पा सकते हैं जब हम लाइफ में इस तरह की परिस्थिति पे आते हैं। तो ये हो गया मेरा छोटा सा शेयर मेरा heartchakra से रिलेटेड। मुझे पूरा पूरा भरोसा है, यकीन है कि आप में से ऐसे बहुत से लोग जो इस बात से कहीं ना कहीं रेजोनेट करते हैं वो अपने heartchakra पे काम कर पाएंगे और मेरी इन सजेशंस को यूज़ करते हुए अपनी लाइफ में वो ट्रांसफॉर्मेटिव चेंज होता हुआ देख पाएंगे। Thank you so much and wishing you all the very best.